तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम CSC की न्यू सर्विस टैक्सी सर्विस यानी कि cab booking सर्विस के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले आपको डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। आप देखेंगे न्यूली अराइव यहाँ पर आपको Taxi booking ये सर्विस दिखाई दे रही है। आप यहाँ पर सर्च करके भी इस ये टैक्सी सर्विस बुकिंग में एक्सेस कर सकते हैं या डायरेक्टली इसके यूआरएल को हम लॉगिन कर सकेंगे। तो कुछ इस तरह से हमारा ये डैशबोर्ड दिखाई देगा। तो cab dot C S C cloud dot I N इस यूआरएल को हम यूज़ करके अपनी डिजिटल सेवा कनेक्ट आईडी और पासवर्ड इंटर करके अपने कैप्चा को सॉल्व करके साइन इन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से भी हम इस सर्विस के होम पेज पे पहुँच जाएंगे। तो यहाँ पर तीन जो टैब लिंक दी हुई है, होम पेज, बुकिंग लिस्ट और पॉलिसी। बुकिंग लिस्ट में हमने जो भी बुकिंग पहले कर रखी है उसकी डिटेल यहाँ पर हम इनको देख सकते हैं। Inquiry ID, client name, mobile number, pickup and drop, साथ में अमाउंट, स्टेटस और एक्शन के साथ। हम होम पेज में जाएंगे और वन वे बुकिंग यहाँ पर अभी फ़िलहाल अवेलेबल है, इसलिए यहाँ पर बुकिंग के लिए वन वे सेलेक्ट है। हमें सोर्स सेलेक्ट करना होगा। आप अब देख सकते हैं यहाँ पर अपनी सिटी कौन कौन सी अवेलेबल है। जैसे हमने यहाँ पर देखा कि एमपी के लिए जबलपुर, भोपाल, मैहर, सतना, रीवा और ये काफ़ी सिटी यहाँ पर अवेलेबल है। और इसी तरह छत्तीसगढ़ की भी कई सिटी है। आप अपने स्टेट की सिटी यहाँ पर देख सकेंगे। तो फॉर एग्जांपल हमें रीवा से कैब बुक करना है। हमने यहाँ पर सोर्स में रीवा सेलेक्ट किया और कटनी यहाँ पर डेस्टिनेशन के लिए अवेलेबल है। उसके बाद हम जर्नी डेट करेंगे बुक। तो हमने 30 नवंबर 2024 को करना है। पिकअप टाइम हमें मॉर्निंग में 10 बजे, तो ये हमने पिकअप टाइम भी सेलेक्ट कर लिया और एम। उसके बाद हमें यहाँ पर कुछ इस तरह से सेलेक्ट करना है, सर्च कैब पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम देखेंगे कि सर्च रिजल्ट में हमें दो cab service में अवेलेबल है vehicle. Swift Dzire one way के लिए 4 सीटर है और 135 किलोमीटर या 2 घंटे के लिए इसमें दो हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये है। इसके अलावा एक्स्ट्रा किलोमीटर पे चौदह रुपये पर किलोमीटर चार्ज लिया जाएगा। बड़े वाहन यानी कि क्रिस्टा जो कि सेवन सीटर है, इसमें एक सौ पैंतीस रुपये या दो घंटे के लिए तीन हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये या कि अठारह रुपये प्रति किलोमीटर आप जो आपको बुक करना है वो वाहन आप सेलेक्ट करेंगे। कुछ इस तरह से type car model, source, destination आप चेक करेंगे, पिकअप चेक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पैसेंजर डिटेल, यहाँ पर मैं demo entry, test email ID, mobile number, passenger name आपका सेम है तो यहाँ आप सेम फिल कर देंगे क्लाइंट के साथ। मोबाइल नंबर आप फिल करेंगे। उसके बाद पिकअप लोकेशन आप यहाँ पर फिल करेंगे कि जैसे हमने यहाँ पर रीवा सिटी से किया है तो हमें कहाँ से पिकअप करना होगा, तो बस स्टैंड रीवा हमने ये सेलेक्ट कर दिया। इसी तरह ड्रॉप लोकेशन हमने जो कटनी का है वो हमें रेलवे स्टेशन कटनी अगर जाना है तो यहाँ पर हम ड्रॉप लोकेशन भी सेलेक्ट कर देंगे। कुछ इस तरह से लिमिटेड वर्ड है यहाँ पर आपको फिल करने के लिए। देन हमें पे नाउ पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं जो हमारा कमीशन भी इसमें इंक्लूड है, यानी कि दो हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये जो वॉलेट अमाउंट था और डिडक्शन होगा दो हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपये, लगभग एक सौ अंठावन साठ रुपये हमें यहाँ पे करना होगा। इसकी कुछ पॉलिसी भी है, तो इस सर्विस के बारे में आपको ध्यान से पढ़ना होगा। कुछ इस तरह से ये पॉलिसी दी हुई है, हम आपको हिंदी में आपको ये पॉलिसी के बारे में बताएंगे कि क्या कुछ है। तो यहाँ पर इस सर्विस के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन हैं, जैसे कि यदि कोई बुकिंग 24 घंटे से पहले की जाती है तो वो तो कंफर्म हो जाएगी, लेकिन अगर 24 घंटे के अंदर की जाती है तो अगर कंफर्मेशन होता है तो ठीक, अदरवाइज़ ये 21 दिनों के अंदर जो है हमारा रिफ़ंड करेंगे, जो हमारा मनी हमारे वॉलेट से डिडक्शन होगा। 24 घंटे के भीतर बुक अवेलेबिलिटी पे निर्भर करती है। यदि अगर 24 घंटे हम बुक करते हैं तो उनके पास वाहन नहीं है तो वो सर्विस नहीं देंगे और 21 दिनों के अंदर वो पेमेंट रिफ़ंड कर देंगे। हमारे पास वैलिड आईडी कार्ड होनी चाहिए कैब में बोर्डिंग करने के लिए, और केवल व्यक्ति के बिना सामान की अनुमति नहीं है। यानी कि अगर हम सोचें कि केवल अपना कुरियर हम बुक करके और इस कैब के द्वारा भेज दें तो वो सर्विस अवेलेबल नहीं है, वो केवल सामान लेके नहीं जा सकते हैं। ये एम्बुलेंस सर्विस नहीं है, इसलिए डॉक्टर और परिचर यानी नर्सिंग के बिना रोगी की अनुमति इस पर नहीं है। इसके अलावा इस पर जो शेयर ऑप्शन भी है, अगर शेयर टैक्सी में बुक कर रहे हैं आप तो दो या तीन व्यक्ति की अनुमति देगा, लेकिन शेयर टैक्सी की बुकिंग तभी होगी जब आपको जो आपने जो तारीख दी है उस पर कोई एक और यात्री मिल जाता है। आपके शेयर करने के लिए अगर कोई यात्री नहीं मिलेगा तो या तो आप जो बाकी बैलेंस पेमेंट है वो पूरा करके अपनी बुकिंग को अपग्रेड कर देंगे, या अगर आप बुक नहीं करते हैं तो आपकी राशि दो तीन कार दिवस के भीतर वापस कर दी जाएगी। यहाँ पास इस cab service में जो स्पीड की लिमिट है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। इस स्पीड से ज़्यादा वो किसी भी स्थिति में इससे हाई स्पीड में ये सर्विस प्रोवाइड नहीं करेंगे। वन वे बुकिंग के लिए पिकअप केवल निर्धारित पिकअप पते से किया जाएगा। जैसे हमने जिस पिकअप के लिए जो भी बुकिंग के समय जो स्थान डाला था वहीं से पिकअप किया जाएगा, और एक ड्रॉप जहां पर ड्रॉप करना है वो एक ड्रॉप ही यहाँ शामिल है। अगर एक से ज़्यादा पिकअप या ड्रॉप होंगे तो उसके लिए एक्स्ट्रा चार्ज लेंगे। पिकअप का जो फ्री वेटिंग टाइम है वो पंद्रह मिनट है। अगर पंद्रह मिनट से आप लेट आते हैं तो उसके बाद वो एक घंटे का यहाँ पर चार्ज ले सकेंगे, जिसके लिए विस्टा के लिए दो सौ रुपये प्रति घंटा और अन्य के लिए पाँच सौ रुपये प्रति घंटा। इस सर्विस में मीटर का जो किराया है वो गैरेज से पिकअप तक जो है वो भी इंक्लूड होगा, और जो उसकी रीडिंग तब तक वो लेंगे जब तक कैब आपको ड्रॉप करता है और उसके बाद जब गैरेज में पहुंच जाता है। यानी कि गैरेज से पिकअप तक और ड्रॉप से अगेन गैरेज तक ये सारा जो है आपके मीटर में ही ऐड होगा। समय बीमा, अगर आपने 24 घंटे पहले बुकिंग की है और निर्धारित समय से 15 मिनट देर से वाहन प्राप्त किया है तो आपको विस्टा और एंबुलेंस को छोड़ के प्रति घंटे पाँच सौ रुपये वो आपको देंगे। सोशल मीडिया में अगर आप कोई भी निगेटिव कमेंट डालते हैं इस सर्विस के लिए तो आपको इस सर्विस के लिए ब्लैक लिस्टेड किया जाएगा और भविष्य में आप इस सर्विस में यानी कि कैब की बुकिंग नहीं कर पाएंगे और आपको जुर्माना एक हज़ार से पच्चीस हज़ार तक लिया जा सकता है। अब हम यहाँ पर कैंसिलेशन पॉलिसी देखते हैं। यदि जो आपने शेड्यूल पिकअप टाइम डाला है उससे आप 45 मिनट से ज़्यादा लेट होते हैं तो आपकी जो बुकिंग है ऑटोमेटिक रद्द कर दी जाएगी और कोई भी यहाँ पर रिफंड आपको नहीं दिया जाएगा। पिकअप का समय 48 घंटे से अधिक है तो दो सौ रुपये प्रति केवल बुकिंग, ये रिफ़ंड का चार्ज है। यदि जो हमारा पिकअप टाइम है उससे हम 48 आवर से पहले कैंसिलेशन करते हैं तो जो दो सौ रुपये आपका कैंसिलेशन चार्ज कटेगा। इसके अलावा अगर पिकअप टाइम 24 घंटे और 48 घंटे के बीच का है तो आपके जो टोटल फेयर है, किराया है, उसका 25 परसेंट डिडक्शन हो जाएगा। और अगर बहुत कम समय आप देते हैं, यानी कि ज़ीरो घंटे से 24 घंटे के अंदर आप कैंसिलेशन करते हैं तो आपके किराए का 100 परसेंट आपका जो कैंसिलेशन चार्ज चला जाएगा, आपको कोई भी रिफ़ंड नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर आप पहले से आपकी जो बुकिंग है उसमें किसी प्रकार का करेक्शन करना चाहते हैं तो पिकअप का जो समय है उसके 48 घंटे से पहले आप अगर वो करेक्शन करते हैं तो दो सौ रुपये आपको प्रति बुकिंग का करेक्शन चार्ज लिया जाएगा। पिकअप का जो टाइम है 48 से 24 घंटे के बीच है तो किराया का 10 परसेंट। इसी प्रकार 24 घंटे से ज़ीरो घंटे के बीच में है तो करेक्शन चार्ज 90 परसेंट लिया जाएगा। रिफ़ंड पॉलिसी, जो हम कैंसिलेशन करते हैं तो हमारी जो रिफ़ंड की प्रोसेस है तो वो सेम डे चालू हो जाती है, लेकिन अलग-अलग जो पेमेंट मेथड है जैसे कि वीज़ा कार्ड है, मास्टर कार्ड है, भीम यूपीआई, इसमें प्रोसेसिंग में तीन से इक्कीस दिन का समय लग सकता है। आ, सामान की अनुमति, जो छोटा वाहन है उसमें 20 किलो के दो बैग जैसे कि विस्टा, तो इतने आपका जो लगेज की परमिशन रहेगी। और इसके अलावा इंडिगो, इनोवा आदि जो है तो उसमें तीन बैग जो कि 20 किलो के होने चाहिए और अगर इससे अधिक है तो आपको प्रति सामान का पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज पे करना होगा। ब्रेकेज, अगर वाहन में कोई गड़बड़ी होती है तो गैरेज से दो घंटे के साथ साथ चलने के समय के भीतर वो आपके वाहन को चेंज करके देंगे। यदि जो टेम्परेचर बढ़ता है तो 40 डिग्री पर एसी काम नहीं करेगी, ऐसी इनकी पॉलिसी है। माउंटेन और फॉरेस्ट एरिया में एसी ये बंद रखेंगे, यहाँ पर एसी वर्क नहीं करेगी।
इसी प्रकार रात के समय जो ये शुल्क है बीस परसेंट एक्स्ट्रा लागू होगा। रात का समय जो है आठ बजे से फोर फिफ्टी नाइन तक का ये जो समय है, इन पे ये जो नाइट चार्ज लेंगे, जिसमें जो शुल्क है वो बीस परसेंट एक्स्ट्रा लिया जाएगा। तो ये इस तरह से पॉलिसी है। आप इस आ, सेवा को यूज करने से पहले ये सारी पॉलिसी ठीक तरह से पढ़ लीजिएगा, फिर आप आसानी से इसे बुकिंग कीजिए और इस सर्विस का लाभ लीजिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलें। हम फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।